भारत Bangladesh सीमा से भारत द्वारा की जा रही फेंसिंग को रोकने की घटना सामने आ रही है। दरअसल कूच बिहार क्षेत्र में मवेशियों के लिए बीएसएफ द्वारा फेंसिंग कार्य किया जा रहा था, जिसको बॉर्डर गार्ड्स Bangladesh ने रोक दिया। अब इसमें सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या सरकार बदलने से दोनों देशों में जो समझौते हुए थे क्या वो बदल जाएंगे, और दूसरा सवाल ये है कि इन गतिविधियों पर भारत का अगला कदम क्या होगा। इस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Sir, आपका बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, क्या जितने भी समझौते भारत और Bangladesh के बीच हुए थे क्या वो बदल जाएंगे सरकार बदलने से?
देखिए, जो कुछ हुआ है उसकी पूरी रिपोर्टिंग आ गई है। भारत अपने साइड फेंसिंग कर रहा है, फेंसिंग की जरूरत भी है। जिस तरह की सरकार वहां पे आई है तो वहां से मवेशी नहीं, टेररिस्ट भी आएंगे, जिहादी भी आएंगे, कट्टरपंथी भी आएंगे। उनको रोकना ये हमारा कर्तव्य है। बीएसएफ को इसी काम पे लगाया गया है। तो हुआ ये कि ये लोग रोकने के लिए आ गए और हमारी जानकारी ये है कि उनको खदेड़ दिया गया, भगा दिया गया। ये बांग्लादेशी ये इशू क्रिएट करने के लिए आए थे, जिसको खदेड़ करके भगा दिया गया। ये कहा गया कि अगली जब बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के बीच जब बातचीत होगी तो फिर ये मसले पे आएगा, और खबरदार कोई इस तरह के काम के ऊपर रोकने की कोशिश की तो ये तो मामला खत्म हो गया। सवाल क्या है कि रोकने के लिए आए ही क्यों?
बिल्कुल
तीन चार चीजें समझिए कि Bangladesh में क्या हो रहा है अभी। वहां Professor Yunus की सरकार एक तरीके से बन गई, सरकार आर्मी की है, ये लोग सलाहकार हैं, कोई डिफेंस का सलाहकार है तो कोई प्रधानमंत्री के रूप में चीफ सलाहकार की तरह काम कर रहा है, लेकिन फैसला कौन कर रहा है?
जी,
आर्मी।
आर्मी।
अब रिपोर्ट गया होगा कि भाई वहां पे काम हो रहा है, तो टॉप तक खबर गई होगी भाई क्या किया जाए। तो आदेश वहीं से आया कि यहां पे कुछ न्यूसेंस क्रिएट करो। भाई तुम्हारी हिम्मत इतनी हो गई कि India अपने साइड में फेंसिंग करेगा, तुम उसको रोक दोगे, तो खदेड़ के भगाया गया, भागे ये लोग। बड़ा एग्रेसिव पोस्चर India के तरफ से ले लिया गया। बीएसएफ वालों ने कहा कि, कि यहां कोई भी जिंदा वापस नहीं जा पाओगे, तो ये लोग भाग गए वहां से। अब मामला यह है कि जो सरकार जब से बनी है बात को समझिए, अभी तक इसने एक भी फैसला नहीं लिया है,
हम्म।
एक भी फैसला, कोई बड़ा फैसला इस सरकार के द्वारा नहीं लिया जा सका है। क्यों? क्योंकि प्रोफेसर यूनुस का चेहरा दिखा करके आर्मी पीछे से उसके ऊपर तरह तरह के दबाव है, चाइना का भी दबाव है, अमेरिका का भी दबाव है, अंदर जिहादियों का भी दबाव है, जमात वालों का भी दबाव है, और तो और बीएनपी का भी दबाव है। तो ये क्या करेंगे? इलेक्शंस होंगे नहीं। अब देखिए, जो बहुत सारे पत्रकार हिंदुस्तान में नाच रहे थे, ये रवीश कुमार नाच रहा था, ये अजीत अंजुम, वाजपेयी, ये सब सब ये जो कांग्रेसी थाली के जूठन चाटने वाले लोग हैं, ये सारे लोग खुशियां मना रहे थे, नाच रहे थे कि डेमोक्रेसी आ गई, डेमोक्रेसी आ गई, डेमोक्रेसी। अरे भाई, वह सेना का रूल आ गया, तुम लोग बेवकूफ हो, तुमको समझ में नहीं आती है बात। फैसला इसलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि वो अंडर प्रेशर है, और ये प्रेशर और भी ज्यादा तब हो गया जब पेंटागन अमेरिका के आर्मी के तरफ से ये आया कि हम इस सरकार के साथ बातचीत कर रहे हैं, इसके साथ कोऑर्डिनेट करके आगे काम करेंगे। एक तरीके से कह दिया गया कि हमारी कठपुतली है, हमने बिठाया है।
हम्म।
अब क्या करें ये लोग? दिक्कत ये हो रही है कि वहां अब अनरेस्ट बढ़ रहा है, क्योंकि जो स्टूडेंट्स थे उन्होंने तो हंगामा किया, आंदोलन किया इस चीज को लेकर के कि वहां डेमोक्रेसी आएगी, नौकरी मिलेगी, और ये जो बवाल मचा तो सड़कों पे अब कट्टरपंथियों, जिहादियों का कब्जा हो गया है। उसको आप नहीं रोक सकते। अभी तक किसी की गिरफ्तारी हुई जिन्होंने चर्च में आग लगाया, मंदिरों को तोड़ा, जो मर्डर अभी भी कंटिन्यूअस चल रहा है। भाई सत्ता तो बदल गई, हिंसा रुक जानी चाहिए, लेकिन अभी भी हिंसा हो रहा है। कौन कर रहा है, क्यों कर रहा है? मतलब वहां का प्रशासन जो है वो इन सब चीजों को कंट्रोल करने में पूरी तरीके से फेल हो गया है। अब दूसरा पहलू यह है कि घटना घटी है कल ढाका यूनिवर्सिटी में, वो तमाम स्टूडेंट्स जो आंदोलन कर रहे थे उसी में ही दो फाड़ हो गया है, आपस में ही मारपीट कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? नौकरियां जा रही है, बिजनेसमैन छोड़ के जा रहे हैं। इंडिया वालों ने भी थोड़ा चाबी टाइट कर दिया है। अडानी को कह दिया कि जरा सा बिजली कम करो, आपका बिजली की डिपेंडेंसी हिंदुस्तान पे बहुत ज्यादा है,
हम्म।
आप पंगे लोगे स्विच ऑफ हो जाएगा, अंधेरे में रहोगे। फिर महंगाई बढ़ रही है, कोई डिसीजन नहीं हो रहा, भविष्य जो है वो अंधकार में दिख रहा है और तमाम तरह के प्रेशर्स जो है उसके ऊपर लगे हुए हैं। तो सेना ने क्या किया कि ये इनकी अब लेजिटिमेसी खत्म हो गई। एक, एक महीने के अंदर आप देखेंगे कि वहां फिर से धरना प्रदर्शन चालू हो जाएगा कि हटाओ इन सबको। और प्रोफेसर साहब का क्या है, ये बवाल मचने से पहले पेरिस में रह रहे थे और फिर वापस चले जाएंगे पेरिस। बोले मैं घूम के आ रहे हैं, और वो वहां चले जाएंगे, कह देंगे कि भाई हमारे नियंत्रण में कुछ नहीं, मेरा बात ही कोई नहीं सुन रहा है, मेरे पास कोई पावर ही नहीं है, मेरे पास इतना भी पावर नहीं कि मैं ये घोषणा कर सकूं कि भाई इलेक्शन होंगे। तो ना डेमोक्रेसी आई, ना नौकरी मिली, ना विकास का कोई रूपरेखा समझ में आ रहा है, और जो कंपनियां थी वो छोड़ के भाग रही है। आपका जो प्रमुख व्यापार जिससे आपके पास पैसे आते हैं वो कपड़ों की वजह से कहा जाता है। कपड़ा कपास पैदा करते हो क्या तुम लोग? वो सब तो हिंदुस्तान से ही जाता है।
हम्म।
बॉर्डर बंद, गाड़ी बंद, उधर इंडस्ट्री बंद। ज्यादातर कंपनियां तो हिंदुस्तान की ही थी, कलकत्ता में लोग वहां से बिजनेस करते थे, तो नौकरियां भी धड़ाधड़ धड़ाधड़ जा रही है। और वहां पे मसला चल रहा है कि भाई इस्लाम का शासन आ गया है। एक दिन पहले मैं देख रहा था, वो आतंकियों को ट्रेनिंग देने वाला, मुसलमानों को, रैशनल मुसलमानों को आतंकवाद की ओर प्रेरित करने वाला जाकिर नायक, उसने कहा कि भाई हम आ रहे हैं, पीस टीवी जो है बहुत जल्द शुरू होने वाला है, सरकार ने परमिशन दे दिया है। तो ये जो स्टूडेंट थे वो पीस टीवी पढ़ने के सुनने के लिए थोड़ी अब एजिटेशन कर रहे थे। इंडस्ट्री खत्म हो जाए, नौकरी चली जाए, महंगाई बढ़ जाए और फॉरेन एक्सचेंज है नहीं, अब कटोरा लेकर के भीख मांगो पाकिस्तान की तरह। तो जिन चीजों के लिए आपने आंदोलन किया वो सारी चीजें तो हाथ से निकल गई, सारी चीजें खत्म।
तो फिर तो एजिटेशन होगा उल्टा। अभी आप इंतजार कीजिए, कुछ दिनों के बाद वही लोग जो सड़कों पे Sheikh Hasina के खिलाफ नारेबाजी कर रहे थे, आंदोलन कर रहे थे, वही लोग प्रोफेसर यूनुस और आर्मी के खिलाफ आंदोलन करेंगे। क्यों? क्योंकि वैसे ही सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस जो है Bangladesh की बनती चली जा रही है। तब क्या करेंगे? और ये स्थिति पैदा हो उसके पहले अपनी लेजिटिमेसी भी तैयार करनी है आर्मी को, तो क्या तरीका हो सकता है? जैसे पाकिस्तान करता था वैसे ये भी करेंगे। फेक न्यूज, गड़बड़, बॉर्डर के ऊपर बवाल कर दो, आर्मी वाले बोलेंगे भाई सारे लोग, भाई देश के ऊपर जो है इंडिया जो है ये कर रहा है, इंडिया हमारी आर्मी को मार रहा है, फेंस लगा रहा है, भगा रहा है। तो एक डाइवर्सिटी टैक्टिस कि देखो अमेरिका जाति, हिंदुस्तान जो जाति कर रहा है, बॉर्डर सील कर रहा है, बॉर्डर सील नहीं होगा, क्यों नहीं होगा? अभी तो बॉर्डर सील हुआ है। आप ज्यादा ऊंच नीच आप करोगे बहुत सारी चीजें बंद हो जाएंगी। तो हिंदुस्तान हिंदुस्तान से पंगा लेकर के Bangladesh, they will not do anything good for themselves, it is going to be counter productive, नुकसान हो जाएगा। लेकिन अभी क्या है उनकी चिंता, वो जो लेजिटिमेसी जा रही है नई सरकार की, भाई लेजिटिमेसी कैसे बनेगी? लेजिटिमेसी तब बनती जब आप Sheikh Hasina को आपने हटाया और उससे बेहतर सिस्टम आपने तुरंत जो है लाया।
लाया।
जो कुछ भी था वो भी अब हाथ से निकल रहा है, एनआरकी फैल रही है, नौकरी जा रही है, फ्रीडम खत्म हो रहा है। अब तो ये भी सुनने में आ रहा है कि मौलवी मौलाना जो है लड़कियों को पकड़ के बोल रहे हैं क्या है बुर्का, तुम्हारा हिजाब कहाँ है। शुरू हो गया है सब, सब शुरू हो गया है। तो फिर तो लोग इस सरकार को हटाने के लिए कुछ ना कुछ करेंगे। तो उस प्रॉब्लम से लोगों का ध्यान भटकाने के लिए आप बॉर्डर पे ये तमाशा शुरू करोगे, लेकिन ये भी सक्सेसफुल नहीं होगा। क्यों? इधर कोई मनमोहन सिंह नहीं बैठा हुआ है, इस व्यक्ति का नाम नरेंद्र मोदी है। और नरेंद्र मोदी से बच गए, बच गए तो बच गए। ये बीएसएफ सीआरपीएफ जिनके कंट्रोल में है उनका नाम अमित शाह है। घुस के मारेंगे, तो ये जो तमाशा Bangladesh की जो कठपुतली सरकार है वो करने की कोशिश कर रही है, उससे Bangladesh को ज्यादा नुकसान होने वाला है।
सर, तमाम जानकारी साझा करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो देखिए, Bangladesh में हो रहे इस संघर्ष में वहां के सभी लोग पिस रहे हैं, लेकिन अब Bangladesh में हो रहा ये संघर्ष भारत और Bangladesh की सीमा तक पहुंच चुका है। लेकिन अब देखना ये होगा कि क्या Bangladesh की सरकार इन मुद्दों को सुलझा पाएगी या भारत को कड़े कदम उठाने पड़ेंगे। सबसे बड़ा सवाल में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।